दोस्तों आज की डेट में इंडिया में हर महीने कोई ना कोई निया स्मार्टफोन लाँच होता ही रहता है जिनके अंदर हमें लेटेश स्पेसिफिकेशन देखने के लिए मिल जाते हैं तो इसी कारण इंडिया में सभी स्मार्टफोन कंपनी आए महीने अपनी तरफ से एक निया स्मार्टफोन लाँच करती है जिसके अंदर लेटेश स्पेसिफिकेशन हमें देखने के लिए मिल जाते हैं इसका डारेक बेनिफिट हमें होता है जिसके करण हमें कम प्राइज में लेटेश स्पेसिफिकेशन देखने के लिए मिल जाते हैं तो आज की वीडियो में हम इसी topic को cover करने वाले हैं कि ऐसे कौन से smartphone है जो March के महिने के अंदर इंडिया में launch होने वाले हैं और उनके अंदर क्या कुछ specification रहने वाले हैं तो अगर आप एक नया smartphone लेने का मन बना रहे हैं तो आज की वीडियो को बीना skip कीजिए लाट तक देखेगा तो कर लीजिएगा आपके चैनल को सब्सक्राइब अगर चैनल को अलड़ी सब्सक्राइब कर रखा है तो वीडियो को लाइक करना नहीं बूलिएगा तो बिना किसी दिरी के स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो टापिक को अगर बात करें स्टार्ट की तो इस स्मार्टफोन के अंदर आपको QHT डिस्प्लेई मिलेगी 120Hz के साथ स्टार्ट का 865 वक्ता का प्रसेसर मिलेगा इसके लावा 16GB की RAM मिलेगी और हाइस टोरेंट में 512GB के इंटरन श्टोरेज मिलने वाली है 5000 इमेज की वैंटरी मिलेगी और 65W की फार्सेजिंग को ये स्मार्टफोन स्पोर्ट करेगा इसके लावाई स्मार्टफोन की खासपत ये है कि ये 5G capable स्मार्टफोन होने वाला है Gaming Lover के लिए यह smartphone काफी अच्छा होने वाला है और इसकी pricing की बात करें तो 50 ज़र से नीचे ही इसकी pricing आपको देखने के लिए मिलेगी अगले smartphone की बात करें तो उसका नाम है Honor 9X Pro, Honor 9X Pro के smartphone की specification की बात करें तो वो कुछ जिस तरह से विलने वाले हैं इस स्मार्टफोन की बात करें तो वो आने वाला है ओपो की तरफ से ओपो 831 की बात करें तो इस स्मार्टफोन में इस स्मार्टफोन की बात करें तो वो आने वाला है Samsung के तरफ से Samsung Galaxy M11 और Samsung Galaxy A11 दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर वी नोच डिजाइन की डिस्प्ले मिलेगी, बैक साड में आपको ट्रिपल लियर का सैटम मिलेगा, अगली लिक के अंदर आप देख सकते हैं कि इन दोनों में से किसी एक स्मार्टफोन के अंदर आपको fingerprint sensor भी मिलने वाला है, कुछ images और भी लिक हो रही हैं जिससे clear हो जाता है कि A11 के अंदर तो आपको फॉर्ट होजमेच की बैटरी मिलेगी और M11 के अंदर आपको फॉर्ट होजमेच की बैटरी मिलने वाली है, overall दोनों ही फोनों में वी नोच डिजन के डिस्प्ले मिलेगी, triple rear camera का setup मिलेगा, next smartphone की बात करें तो वो आने वाला है, Redmi के तरफ से Redmi 9A, Redmi 9A में कुछ इस तरह से specification देखने के लिए मिलने वाले हैं, इस phone के अंदर आपको HD plus iPad display मिलेगी, साइज अभी confirm नहीं है, MediaTek का Helio G70 Octa-Core processor मिलेगा, 13 plus 2 Megapixel का rear camera setup मिलेगा, 8 Megapixel का selfie camera setup मिलेगा, 5,000 image की battery मिलेगी, 2GB की RAM मिलेगी, 32GB की internal storage मिलेगी, Type-C का slot मिलेगा, और price मिलने वाला है 6,999 रुपे का, next smartphone की बात करें, तो वो आने वाला है, Redmi की तरफ से Redmi Note 9 और Note 9 Pro, अगर इसके leaks की बात करें, तो 2 images leak हो कर आई हैं, जिसमें आप देख सकते हैं, इसमें आपको quiet camera का spot मिलता है, और dual LED flash मिलती है, और back side में किसी भी तरह का fingerprint sensor नहीं है, तो maximum chances यही है, कि इसका in display fingerprint sensor देखने के लिए, मिल सकता है आपको आने वाले कुछी time में, अभी तक कुछ जादा leaks निकल कर नहीं आए हैं, जैसे ही मिलेंगे आपको इसी channel पर जरूर inform किया जाएगा, नेक्स smartphone की बात कर तो वो आने वाला है, realme की तरफ से realme 6i, इस smartphone के अंदर आपको HD Plus due drop design की display मिलेगी, snapdragon का 710 या 712 का octagon processor मिलेगा, 48 Plus, 8 Plus, 2 Plus, 2 Megapixel का quad camera support मिलेगा, 13 Megapixel का selfie camera support मिलेगा, 57 image की battery मिलेगी, 4GB की RAM, 64GB की इंदर storage, type C का slot मिलेगा, 18 mode की fast charging मिलेगी, और price आपको मिलने वाला है 10,19,99 रुपय का, कुछ image लेखों कराई हैं, वो मैंने आपको शोक कर दी गई है, दोस्तों आपको इन सभी smartphone में से कि smartphone का सबसे ज़्यादा वेट रहेगा, मुझे comment करके जरूर बिताइएगा, आपको ये video कैसे लगी, मुझे like ये dislike करके अपना feedback दीजेगा, अपने दोस्तों के साथ share केजेगा, और channel को subscribe करना नहीं बुलिएगा, thank you so much, have a good day.